नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे नालको शेयर के बारे में, नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में जो आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, क्यों हमें जो है मेटल सेक्टर में एक स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, क्या कारण है, चाइना का जो अभी रिजल्ट आया है उसका क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है मेटल सेक्टर पे, वो भी एक्सप्लेन करके देंगे। यहाँ पे क्या जो है सेटअप बन रहा है, फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं। तो चलिए स्टॉक का जो है टेक्निकल और जो है फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे नालको शेयर के फंडामेंटल्स के बारे में, शेयर के जो है फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं। तो चलिए स्टॉक का जो है फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो क्लोजली हेल्ड जो है 54% है और फ्री फ्लोट में जो है 45% है। तो ओनरशिप डिस्ट्रीब्यूशन में कोई भी कमी नहीं है गाइस, काफ़ी हेल्दी रेशो में जो यहाँ पे ओनरशिप बांटी गई है। वैल्यूएशन रेशो के बारे में बात करें तो कंपनी की जो पी है वो काफ़ी ज़्यादा आपको अंडर वैल्यूड जोन में मिल रही है और कंपनी की जो वैल्यूएशन है वो भी अभी काफ़ी ज़्यादा आपको चीप प्राइस पे मिल रही है, क्योंकि आपको पता है काफ़ी ज़्यादा जो है हमें स्टॉक में करेक्शन देखने को मिलता है। वन थर्टी से स्टॉक सीधा जो है सिक्सटी की रेंज में चले गया था, तो तकरीबन स्टॉक में हमें जो है एक बड़ा फॉल देखने को मिला था, जिसकी वजह से जो है इसकी वैल्यूएशन और पीई रेशियो जो है आपको काफ़ी जो है एक चीप रेशो में मिल रही है गाइस। ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें, कंपनी का रेवेन्यू हर क्वार्टर में बढ़ता गया है, नेट इनकम और प्रॉफिट मार्जिन में हमें थोड़ी गिरावट देखने को मिली गाइस, क्योंकि इसका सबसे बड़ा मेन कारण था चाइना में स्लो डाउन आ गया था, डोमेस्टिक मार्केट में स्लो डाउन आ चुका था, ग्लोबल मार्केट्स में काफ़ी अनसर्टेनिटीज थी, जिसकी वजह से एल्यूमिनियम के प्राइसेस में काफ़ी गिरावट आई, जिससे एक नेगेटिव इम्पैक्ट जो है नालको शेयर के ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी में पड़ा और हमें नेट इनकम प्रॉफिट मार्जिन में जो है गिरावट देखने को मिली। रेवेन्यू टू प्रॉफिट कन्वर्जन के बारे में बात करें, ग्रॉस प्रॉफिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है हमें ज़्यादा सॉरी जो ग्रॉस प्रॉफिट है गाइस वो काफ़ी स्ट्रांगली ग्रो हुआ है, एबिटा ठीक रहा है, नेट इनकम जो है वो भी स्टेबल रही है। बाकी थोड़ा जो अनसर्टेनिटी थी उसकी वजह से थोड़ा हमें इनमें श्रिंक आउट जो है देखने को मिला है गाइस। हाल फिलहाल में अभी कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही। फाइनेंशियल हेल्थ के बारे में बात करें तो कंपनी पे डेप्ट काफ़ी कम है, फ्री कैश फ्लो में हमें इसकी वजह से गिरावट देखने को मिली, बाकी कैश एंड इक्विवेलेंट्स कंपनी के बड़े हैं। तो गाइस नालको जो है फंडामेंटली तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, ग्रोथ आउटलुक भी काफ़ी पॉजिटिव है, लेकिन जो ये डोमेस्टिक मार्केट में स्लो डाउन आया था, चाइना में स्लो डाउन आया था, इसकी वजह से जो है नालको जैसे शेयरों में हमें एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिला और एक जो है करेक्शन जो है हमें इसमें देखने को मिला। तो गाइस यहाँ पे नालको का सेटअप आपको एक्सप्लेन करके देते हैं। चार्ट सेटअप अपर लेवल से आपको काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली गाइस, क्योंकि आपको पता है चाइना में जो है स्लो डाउन आया था, ग्लोबल मार्केट में स्लो डाउन था, डोमेस्टिक मार्केट में स्लो डाउन था, जिसकी वजह से हमें काफ़ी बड़ा करेक्शन स्टॉक में देखने को मिला। लेकिन निचले लेवल पे इसने एक स्ट्रॉन्ग बेस बनाया और अपना चाल धीरे धीरे चलता रहा और काफ़ी हद तक इसने एक बड़े टारगेट की तरफ अचीव कर रहा था और जितना भी इसमें लोगों को लॉस हुआ था उसे जो है ये रिकवर कर रहा था। लेकिन अब जो हमें फिर से अपर लेवल में थोड़ा स्लो डाउन होता हुआ दिख रहा है स्टॉक। तो गाइस इसका सबसे बड़ा मेन कारण आज ये है, चाइना का एक आंकड़ा सामने आया है जिसमें उनकी इंडस्ट्री जो है पी है वो जो है गिरी है, जिसकी वजह से जो है वहाँ पे लग रहा है कि चाइना में फिर से जो एक स्लो डाउन जो है है गाइस, और फिर से एक स्लो डाउन आ सकता है, जिसकी वजह से मेटल्स के स्टॉक जो है ज़्यादा शेक आउट हो रहे हैं और ज़्यादा मंदी हमें जो है मेटल के स्टॉक में देखने को मिल रही है, सुस्ती देखने को मिल रही है, क्योंकि चाइना एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है गाइस मेटल का। अगर वहाँ पे स्लो डाउन आता है तो पूरे मेटल सेक्टर में जो एक स्लो डाउन हमें देखने को मिलता है। तो गाइस ये एक अभी नेगेटिव न्यूज़ है, तो इसकी वजह से आने वाले टाइम में आपको नालको में एक सुस्त सेंटीमेंट बनता हुआ दिख सकता है। तो गाइस जब तक चाइना में फिर से जो है तेज़ी नहीं बनती उनकी इंडस्ट्रीज इंडस्ट्री ग्रोथ वगैरह में, तब तक जो है आपको मेटल स्टॉक्स में जो है एक वीक सेंटीमेंट और एक सुस्त सेंटीमेंट देखने को मिलेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा, अभी आप नालको में जो है प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। अगर आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेडर है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, तो आप लोग जो है दो तीन साल का पॉइंट ऑफ व्यू ही इसमें मिनिमम लेके चलिएगा इस। तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।